हर साल मार्च के दूसरे बुधवार का दिन no smoking day के रूप में मनाया जाता है। स्मोकिंग बहुत ही खराब आदत होती है जिसका स्वास्थ्य पर बहुत बुरा असर पड़ता है। इसके बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए इस दिन को मनाया जाता है। नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ हमारा हेल्थ सेगमेंट सेहतनामा। आज हम बात करेंगे स्मोकिंग हमारे लिए कितनी हार्मफुल होती है। स्मोकिंग एक ऐसी आदत है जिसका नुकसान सिर्फ पीने वाले को ही नहीं बल्कि आसपास के रहने वालों को भी झेलना पड़ता है। कई लोगों के लिए ये टेंशन रिलीज करने का अलग तरीका है। ऐसा इसलिए क्योंकि सिगरेट में तंबाकू होता है जिसमें एक पदार्थ निकोटीन होता है। ये एडिक्शन की वजह बनता है। इसके साथ ही धुएं के माध्यम से हमारा बॉडी में जाकर हमारे ब्रेन्स और नर्व्स को असर करता है, जिससे अच्छा और रिलैक्स फील होता है। चलिए अब जानते हैं कि स्मोकिंग से आपकी बॉडी पर क्या असर पड़ता है, स्पेशली महिलाओं पर स्मोकिंग का क्या असर पड़ता है। जब सिगरेट का तंबाकू जलता है तो कई बार खतरनाक गैस रिलीज होती है जिसमें कार्बन मोनोऑक्साइड, सल्फर ऑक्साइड जैसे भी और गैसें शामिल होती हैं। ये गैसें हमारी बॉडी में पहुंचकर सांस की नलियों और फेफड़ों को डैमेज कर देती हैं और साथ ही ऐसी शुरुआत भी हो जाती है कि इनमें इन्फेक्शन भी हो सकता है। इससे सीओपीडी के साथ अस्थमा के लक्षण भी उभर सकते हैं। ऐसा ही नहीं है कि महिलाओं में भी स्मोकिंग के कुछ कम नुकसान देखने को नहीं मिलते, उन्हें भी ऐसे ही खतरे होते हैं। साथ ही स्मोकिंग से उनकी फर्टिलिटी पर भी बहुत बुरा असर पड़ता है और कई बार महिलाएं जो प्रेग्नेंट होती हैं तो उस दौरान स्मोकिंग करने से बच्चे की सेहत पर भी प्रभाव पड़ता है। अगर आप प्रेग्नेंट नहीं है तो आगे चलकर आपको कंसीव करने में भी दिक्कत आ सकती है। अब जानते हैं कि स्मोकिंग से होने वाले नुकसान के लक्षणों के बारे में। लंग्स डैमेज होने से थकान महसूस होना, बहुत ज्यादा बलगम आना, शरीर में दर्द रहना, सुबह के समय खांसी और खांसी से खून आना, वजन कम होना, सांस फूलना आदि ऐसे और लक्षण शामिल हैं। अब जानते हैं कि स्मोकिंग की आदत को आप कैसे हटा सकते हैं। अगर आप रोजाना ओमेगा थ्री फैटी एसिड लेते हैं तो आप स्मोकिंग के साइड इफेक्ट्स से काफी हद तक बच सकते हैं। साथ ही vitamin C, green tea, green vegetable, capsicum, लहसुन और सबसे ज्यादा पानी अगर आपके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होगा। अगर आप फिर भी नहीं छोड़ पा रहे हैं सिगरेट तो एक बार डॉक्टर से जरूर संपर्क करें। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे हेल्थ टिप्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।